तो राजस्थान में लोकसभा चुनाव इस बार बड़ा रोचक नजर आ रहा है। कांग्रेस भाजपा के साथ ही तमाम राजनीतिक दलों के दिग्गज चेहरे चुनावी मैदान में उतर चुके हैं और डटकर एक दूसरे का मुकाबला कर रहे हैं। बीजेपी का फोकस लेकिन इस बार राजस्थान पर सबसे ज़्यादा नज़र आ रहा है। वजह यह है कि दो बार राजस्थान में बीजेपी क्लीन स्वीप कर चुकी है, लेकिन क्या इस बार भी बीजेपी राजस्थान में क्लीन स्वीप की हैट्रिक लगा पाएगी या कांग्रेस बीजेपी को कड़ी टक्कर देगी? इसी मुद्दे पर पूरे चुनावी विश्लेषण के साथ मैं विजय वर्मा आपके सामने हाजिर हूं। सबसे पहले बात करूंगा कि राजस्थान की आधा दर्जन सीटों पर इस बार मुकाबला पिछले दो चुनावों के मुकाबले कड़ा और रोचक रहेगा। कांग्रेस ने 22 सीटों पर इस बार अपने उम्मीदवार उतारे हैं, जबकि नागौर और सीकर सीट गठबंधन कर आरएलपी और लेफ्ट के लिए छोड़ दी है। पार्टी ने बांसवाड़ा सीट पर अभी उम्मीदवार की घोषणा नहीं की है। वहीं भाजपा ने सभी 25 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं। पिछली बार नागौर से आरएलपी के साथ गठबंधन जरूर किया था बीजेपी ने, इस बार आरएलपी के साथ कांग्रेस ने किया। राजनीतिक समीकरणों के लिहाज से अगर बात करें, चूरू, कोटा बूंदी, सीकर, नागौर, बांसवाड़ा, पाली, जालौर, सिरोही और बाड़मेर सीटें वो हैं जहां पर मुकाबला रोचक और कड़ा होने की उम्मीद है। बाड़मेर में निर्दलीय विधायक ravindra singh bhati के चुनावी मैदान में उतरने से मुकाबला दिलचस्प हो गया है। उधर चूरू और कोटा बूंदी में कांग्रेस के हाथ दो तुरुप के इक्के लग गए हैं। बीजेपी के बागी rahul kaswa को चूरू से और प्रहलाद गुंजल को कोटा बूंदी से कांग्रेस चुनाव लड़ा रही है और दोनों ही कैंडिडेट बहुत मजबूत नजर आ रहे हैं। बाड़मेर से बाड़मेर से भी कांग्रेस के पास मजबूत उम्मीदवार उम्मेदा राम हैं जो आरएलपी से कांग्रेस में आए हैं। उधर कांग्रेस से भाजपा में आए महेंद्र जीत सिंह मालवीय को पार्टी ने बांसवाड़ा से चुनाव मैदान में उतारा है और इस बार कांग्रेस घर बैठे कुछ कांग्रेस को घर बैठे कुछ अच्छे मौके भी मिल गए हैं। इसे देखते हुए कांग्रेस को उम्मीद है कि वह बीजेपी को क्लीन स्वीप तो नहीं करने देगी। चलिए थोड़ा विस्तार से समझते हैं। दरअसल चूरू, सीकर, कोटा बूंदी, नागौर, पाली, बांसवाड़ा, जालौर, सिरोही और बाड़मेर ये वे सीटें हैं जहां कड़ा मुकाबला होने की संभावना है। चूरू से इस बार बीजेपी ने अपने सिटिंग सांसद rahul kaswa का टिकट काटकर पैरालंपिक खिलाड़ी देवेंद्र झाझड़िया पर दाव खेला है। वहीं बीजेपी से बागी rahul kaswa कांग्रेस में शामिल होकर उन्हें कड़ी चुनौती दे रहे हैं। और चूरू का माहौल माहौल अगर देखा जाए तो राहुल कस्वा के पूरे पक्ष में बन रहा है। ये जाट समुदाय के नेता हैं दोनों ही। इसके अलावा कोटा बूंदी में बीजेपी से बागी हुए बाहुबली नेता प्रहलाद गुंजल कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। सीकर से कांग्रेस ने लेफ्ट के साथ गठबंधन कर लिया है और दिग्गज किसान नेता अमरा राम को चुनाव मैदान में उतार दिया है। किसान नेताओं के खिलाफ पिछले दिनों जिस तरह की जो माहौल बना था सरकार के खिलाफ, वो यहाँ पर काम करेगा। 2019 के नागौर की सीट पर बीजेपी ने हनुमान बेनीवाल के साथ गठबंधन किया था। इस बार बेनीवाल का गठबंधन कांग्रेस के साथ है। बांसवाड़ा में बीजेपी ने महेंद्रजीत सिंह मालवीय को उम्मीदवार बनाया है, तो कांग्रेस इस सीट पर बाप से गठबंधन, बीएपी से गठबंधन कर सकती है। बाड़मेर में बीजेपी ने केंद्रीय राज्य मंत्री कैलाश चौधरी को फिर से अपना उम्मीदवार बनाया है।
कांग्रेस की ओर से भी यहां मजबूत उम्मीदवार उम्मेदाराम बेनीवाल चुनाव मैदान में हैं, लेकिन निर्दलीय ravindra singh bhati इस बार कुछ खेल बिगाड़ सकते हैं, क्योंकि ravindra singh bhati ने इस मुकाबले को त्रिकोणीय बनाकर रोचक कर दिया है। जालौर सिरोही की बात करें तो यहाँ से बीजेपी के उम्मीदवार आरएसएस की पृष्ठभूमि से जुड़े नेता लुम्बाराम हैं, तो दूसरी ओर पूर्व सीएम अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत कांग्रेस से चुनाव लड़ रहे हैं। दोनों ही ओर से मजबूत दावेदार हैं और इस सीट पर पूर्व सीएम अशोक गहलोत ने भी पूरी दमखम, पूरा जोर लगा दिया है। इसी तरह पाली में संगीता बेनीवाल भी कांग्रेस की उम्मीदवार हैं, पूरे दमखम के साथ वे भी चुनाव मैदान में लड़ती नजर आ रही हैं। इस बार के चुनावी माहौल की बात करें तो यह चुनाव लहर वाला नज़र नहीं आ रहा है, जबकि पिछले दो चुनाव पूरी तरह लहर वाले थे। ज़बरदस्त मोदी लहर थी 2014 के चुनाव में, सीधे सीधे मोदी लहर थी, और फिर 2019 के में मोदी लहर के साथ ही पुलवामा मामले को लेकर बीजेपी के पक्ष में लहर बन गई। दोनों ही चुनावों में बीजेपी ने राजस्थान में क्लीन स्वीप किया। इधर अगर हम राजस्थान के 10 साल के लोकसभा चुनावों का विश्लेषण करते हैं तो जब जब चुनावी लहर किसी पार्टी या चेहरे के सपोर्ट में या खिलाफ में रही है, तब तब चुनाव परिणाम चौंकाने वाले आए हैं। उन्नीस सौ चौरासी के चुनाव में इंदिरा गांधी की हत्या से उनके प्रति सिंपैथी जो बनी थी और सिंपैथी की जो लहर थी वो कांग्रेस के पक्ष में रही, कांग्रेस को फ़ायदा हुआ। राजस्थान की 25 की 25 सीटें कांग्रेस ने जीती थी। उन्नीस सौ नवासी की बात करें तो बोफोर्स कांड और वीपी सिंह सरकार के खिलाफ लहर बन गई थी, राजीव गांधी के खिलाफ लहर थी और इसका फ़ायदा बीजेपी को मिला। बीजेपी ने कम्युनिस्ट पार्टी और जनता दल तीनों पार्टियों ने मिलकर यह चुनाव लड़ा था। कांग्रेस को एक भी सीट राजस्थान में नहीं मिली, बीजेपी को 13 सीटें मिली थी, जबकि जनता दल को 11 सीटें, वहीं सीपीएम को एक सीट मिली थी। इसी तरह 2009 के लोकसभा चुनाव को देखें तो इस साल मनमोहन सरकार ने देश में आर्थिक क्रांति का माहौल बना दिया। रियल एस्टेट में तेजी आई, ईएमआई कम होने से मध्यम वर्गीय व्यक्ति तक चौपहिया वाहनों की रिच हुई और मनमोहन सरकार के पक्ष में एक जोरदार जो लहर बनी उसका फ़ायदा कांग्रेस को मिला। कांग्रेस को इस चुनाव में 20 सीटें मिली, बीजेपी को 4 सीटें मिली, जबकि एक सीट अन्य को चली गई। अगर 2024 के चुनाव को देखें तो इस बार राम मंदिर का मुद्दा सॉल्व हुआ है, उसका असर लोगों के जहन में ज़रूर है, उसके प्रति कहीं ना कहीं भावनाएं हैं, और लेकिन फिर भी वो लहर जो, वो रुझान जो बीजेपी की तरफ 2014-2019 में था वो इस बार ठंडा पड़ा हुआ कहीं ना कहीं। फिर भी बीजेपी को पैंसठ से सत्तर फीसदी मिल सीटें मिलने की इस बार संभावना है। विपक्षी गठबंधन इतनी मजबूती के साथ इस बार चुनाव लड़ता नजर नहीं आ रहा है, इंडी गठबंधन है जो, लेकिन लगता है थोड़ा बहुत कम्पीट करेगा बीजेपी को, एनडीए को, और इसे देखते हुए कांग्रेस को 30 से 35 फीसदी सीटें मिल सकती है। ऐसे में बीजेपी को 18 से 20 सीटें मिलने की संभावना है, जबकि कांग्रेस को 5 से 7 सीटें मिल सकती हैं। खैर, ये पुरानी, पुराने चुनावी समीकरणों के जरिए एक आकलन भर है, असली आंकड़े तो 4 जून को ही देश के सामने आ पाएंगे। फिलहाल दीजिए इजाज़त, जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।